हेलो फ्रेंड्स, physics classes में आपका स्वागत है। क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक शून्य होता है। ऑप्शन है ए चुंबकीय ध्रुवों पर, बी भौगोलिक ध्रुवों पर, सी प्रत्येक स्थान पर, डी चुंबकीय निरक्ष पर। तो इसका आंसर होगा डी चुंबकीय निरक्ष पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक शून्य होता है। ऑप्शन है ए चुंबकीय ध्रुवों पर, बी भौगोलिक ध्रुवों पर, सी प्रत्येक स्थान पर, डी चुंबकीय निरक्ष पर। तो इसका आंसर होगा ए चुंबकीय ध्रुवों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक सभी स्थानों पर होता है। ऑप्शन है ए चुंबकीय निरक्ष के, बी चुंबकीय ध्रुवों के, सी साठ अंश अक्षांश पर, डी साठ अंश उन्नतांश पर। तो इसका आंसर होगा बी चुंबकीय ध्रुवों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों पर नति कोण का मान होता है। ऑप्शन है ए पैंतालीस अंश, बी तीस अंश, सी शून्य, डी नब्बे अंश। तो इसका आंसर होगा डी नब्बे अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्थान पर नति कोण साठ अंश है। यदि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक बी एच है तो संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगी। ऑप्शन है बी एच बटे दो, बी बी एच बटे root three, C B H root three by two, D two B H. तो इसका आंसर होगा डी टू बी एच। हमें दिया है नति कोण थीटा इक्वल टू साठ अंश तथा हमें बी ई निकालना है। हमारा सूत्र होता है B H equal to B E cos theta. तो बी ई बराबर बी एच बटे कॉस थीटा। बी एच का मान उसी तरह रहने देते हैं और कॉस थीटा की जगह साठ अंश रख देते हैं, तो हमारा हो जाता है B E equal to B H बटे कॉस साठ। कॉस साठ का मान एक बटा दो होता है तो ये दो ऊपर चला जाता है, तो हमारा हो जाता है B E equal to two B H. Next question है, पृथ्वी तल के किसी निश्चित स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का मान ऊर्ध्वाधर घटक क्षैतिज घटक का रूट थ्री गुना है, इस स्थान पर नति कोण होगा। ऑप्शन है ए जीरो अंश, बी तीस अंश, सी पैंतालीस अंश, डी नब्बे। तो इसका आंसर होगा डी साठ अंश। कैसे वो जान लीजिए। हमें दिया हुआ है ऊर्ध्वाधर घटक क्षैतिज घटक का रूट थ्री गुना है। ऊर्ध्वाधर घटक को बी भी मान लें तथा क्षैतिज घटक बी एच हो तो B V equal to root three B H. तो हमारा सूत्र होता है tan theta equal to B V बटे बी एच। बी भी बराबर रूट थ्री बी एच रख देते हैं तो हमारा हो जाता है टेन थीटा बराबर रूट थ्री बी एच बटे बी एच। सॉल्व कर लेंगे तो बी एच से बी एच कैंसिल हो जाता है तो हमारा मिलता है टेन थीटा बराबर रूट थ्री। टेन में रूट थ्री जो है टेन साठ का मान होता है तो हमारा हो जाता है टेन थीटा बराबर टेन सिक्सटी, अतः थीटा बराबर साठ अंश। क्वेश्चन है, एक स्थान पर नति कोण तीस अंश है, यदि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक एच हो तो क्षेत्र की तीव्रता होगी। ऑप्शन है बी एच बटे दो, बी टू बी एच बटे root three, C B H root two, D B H root three. तो इसका आंसर होगा B two B H upon root three. हमें दिया है थीटा बराबर तीस अंश तथा क्षैतिज घटक बराबर बी एच। हमें निकालना है क्षेत्र की तीव्रता बी ई। तो हमारा सूत्र होता है बी ई बराबर B H upon cos theta. तो हो जाएगा B E equal to B H बटे कॉस तीस। कॉस तीस का मान रूट थ्री बाई टू होता है तो टू ऊपर चला जाता है तो हमारा हो जाता है B E equal to two B H upon root three, जो ऑप्शन बी है। तो इसका आंसर बी सही होगा, two B H upon root three. Next question है, पृथ्वी के तल पर क्षैतिज क्षेत्र वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाओं को कहते हैं। ऑप्शन है चुंबकीय याम्योत्तर, बी चुंबकीय अक्ष, सी चुंबकीय रेखा, डी चुंबकीय निरक्ष। तो इसका आंसर होगा डी चुंबकीय निरक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को कहते हैं। ऑप्शन है नति कोण, बी दिक्पात कोण, सी ध्रुवण कोण, डी क्रांतिक कोण। तो इसका आंसर होगा बी दिक्पात कोण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोमेन किस पदार्थ में बनते हैं? ए प्रतिचुंबकीय, बी लौह चुंबकीय, सी अनुचुंबकीय, डी इनमें से सभी। तो इसका आंसर होगा बी लौह चुंबकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुंबकीय प्रवृत्ति का मान कम परंतु धनात्मक होता है। ऑप्शन है ए अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए, बी लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए, सी प्रतिचुंबकीय पदार्थों के लिए, डी सभी पदार्थों के लिए। तो इसका आंसर होगा ए अनुचुंबकीय पदार्थों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी पदार्थ की आपेक्षिक चुंबकशीलता 0.999 हो तो इसकी प्रकृति है। ऑप्शन है अनुचुंबकीय, बी प्रतिचुंबकीय, सी लौह चुंबकीय, डी अचुंबकीय। तो इसका आंसर होगा बी प्रतिचुंबकीय, क्योंकि इसका मान जो है एक से कम है। जब म्यू का मान एक से कम होता है तो वह प्रतिचुंबकीय पदार्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुचुंबकीय पदार्थों की आपेक्षिक चुंबकशीलता का मान होता है। ऑप्शन है शून्य, B greater than one, C less than one, D one. तो इसका आंसर होगा B greater than one. Next question, लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए आपेक्षिक चुंबकशीलता म्यू आर है। A less than one, B equal to one, C greater than greater than one, D zero. तो इसका आंसर सी होगा। लौह चुंबकीय पदार्थों के लिए जो चुंबकशीलता म्यू आर होता है वह एक से बहुत अधिक होता है, अर्थात greater than greater than one, जो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबक बनाने के लिए सबसे उचित पदार्थ है। ए नर्म लोहा, बी स्टील, सी तांबा, डी निकिल। इसका आंसर क्या होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर ले तथा लाइक, शेयर एवं कमेंट करना ना भूलें।